हेलो दोस्तों तो आज मैं बनाने जा रही हूँ फूल गोभी की एक सब्ज़ी। ये सब्ज़ी इतनी टेस्टी होती है कि आप एक के बजाय चार पराठे खा जाएँगे। सच में, ये सब्ज़ी इतनी टेस्टी होती है तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ले लिया है एक कढ़ाई
और कढ़ाई में डालेंगे हम पानी।
और चुटकी भर हल्दी। अब इसी में हम डाल देंगे गोभी के फूल। गोभी के फूल को मैंने यहाँ पर बड़े बड़े टुकड़ों में काटा है, आप देख सकते हैं। आप चाहें तो इसके छोटे पीसेस भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन बड़े टुकड़े देखने में अच्छे लगते हैं सब्ज़ी में, इसलिए मैंने इस तरीके के पीसेस में इन्हें किया है। इन्हें अच्छे से धोकर साफ़ कर लेना है और अंदर आप देख लीजिए कि इसमें कीड़े वगैरह ना हो। अब इन्हें इस हल्दी वाले पानी में डाल देंगे और लगभग 10 मिनट तक हम इसे उबालेंगे। उबालने से गोभी जो है काफ़ी नर्म हो जाती है और खाने लायक हो जाती है। इसे बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, एकदम सॉफ्ट नहीं कर लेना है। इतना कि नब्बे प्रतिशत तक पक जाए और दस प्रतिशत इसमें हल्का सा कच्चापन रह जाए, इतना ही हमें रखना है। जो कि आप देख सकते हैं कि दस मिनट में ये गोभी लगभग पक चुकी है तो इसे अब हम निकाल लेते हैं और इसी कढ़ाई में हम डालेंगे सरसों का तेल। ये जो पानी है हल्दी वाला, इसे हमें फेंकना नहीं है, इसका भी हम बाद में इस्तेमाल करेंगे। अब सरसों के तेल को बहुत ही अच्छे से गर्म कर लेना है और इसमें हम डाल देंगे गोभी के टुकड़े। इन्हें हमें हल्की आंच पर फ्राई करना है। अब फ्राई करने से जो गोभी 90 प्रतिशत तक पकी हुई थी, वो 100 प्रतिशत पूरी पक जाती है। इसे हमें हल्की हल्की आंच पर भूनना है ताकि गोभी जो है जले नहीं और इसमें एक बहुत ही अच्छा सा करारापन आ जाए। तो आप देख सकते हैं कि ये गोभी हो चुकी है। इसी तरीके से हम बाकी की गोभी जो है ना, उसे भी तल लेते हैं। आप देख सकते हैं कितनी खूबसूरत लग रही है ये गोभी। अब इसी में हम डाल देंगे प्याज। यहाँ पर मैंने लगभग दो बड़े प्याज का इस्तेमाल किया है। आप चाहें तो और प्याज का इस्तेमाल कर सकते हैं। इन्हें पतले पतले टुकड़ों में काट लेना है। अब इसे हमें तेल में भूनना है तब तक, जब तक कि ये बिल्कुल सुनहरे से नहीं हो जाते, जैसे कि अभी हो गए हैं, आप देख सकते हैं। अब इसी में हम डालेंगे चार से पाँच टमाटर। ये टमाटर जो है बहुत खट्टे वाले नहीं हैं, बहुत ज़्यादा खट्टे टमाटर इस्तेमाल करेंगे तो सब्ज़ी बहुत ज़्यादा खट्टी हो जाएगी। इसलिए जो मध्यम खट्टे वाले टमाटर होते हैं उन्हीं का इस्तेमाल करें। अब इसे भी हमें पकाना है जब तक टमाटर का पानी अच्छे से सूख नहीं जाता। इसी में डाल देंगे हम स्वाद के अनुसार नमक। अब हम डालेंगे एक मसाला जिससे कि सब्ज़ी को मिलेगा उसका असली स्वाद। अब इसमें हमने डाला है अदरक, लहसुन, मिर्ची और काजू। इन सभी को एक साथ मिला करके थोड़ा सा पानी डालकर अच्छे से इसका पेस्ट बना लेना है। यहाँ मैंने लगभग 10-15 कलियाँ लहसुन की, दो इंच टुकड़ा अदरक का, दो हरी मिर्ची और लगभग 10 से 15 काजू का इस्तेमाल किया है। आप चाहें तो थोड़ा इसमें कम ज़्यादा कर सकते हैं, इससे कोई दिक्कत नहीं है। अब इस मसाले को हमें हल्की आंच पर भूनना है जब तक कि मसाला बिल्कुल अच्छे से तेल ना छोड़ दे।
तो अभी आप देखिए, मसाले का रंग बिल्कुल बदल सा गया है। इसमें से तेल बाहर आ गया है, जो कि कढ़ाई में अच्छे से दिख रहा है। अब इसमें हम डाल देंगे तले हुए फूल गोभी। अब इसे डाल करके दो से तीन मिनट तक पकाना है और इसी के बाद हम डाल देंगे हल्दी वाला पानी। ये वही पानी है जो कि हमने पहले निकाल के रखा था, इसे हमने फेंका नहीं। अब इसे ढक देते हैं और बस एक उबालने तक पकाना है, ज़्यादा नहीं पकाना, क्योंकि सारी की सारी सब्जियाँ बिल्कुल अच्छे से पक गई हैं। तो बस ये सब्ज़ी हो गई है तैयार। तो दोस्तों, आपको रेसिपी कैसी लगी मुझे ज़रूर बताएँ। अच्छी लगी तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। Thank you for watching and bye bye.